अब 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 अपमें लास्ट लेक्चर में अचियाटी कुश्चिंस को डिसकस करें बटा आज हम उन्हें कुश्चिंस को आगी करते हैं तो हमारे पास जो नेक्स्ट कुश्चिंस है वो गीवन है ऐनलिसी सो दैट निकल ओक्साइड है जाज दा फॉर्मूला कि हमारे पास निच्ट कोगजिए और उसका ओवलला गीवन है विख निचल ऑक्साइड ठीक है और यहां पर रच्छन दिया हुगा है जो निकल है 0.98 और ऑक्सिजन है वन है ठीक है इस के रीट में होना तो ऺंच्छी था निकल ऑक्साइड ठीक हो भेंड़ उन्हा नहीं कुछन रिष तो इसको मैं क्या बोल दूँगा कि मैटल डेफिशेंट डिफेक्ट यह हो जाएगा हमारे पास होल्स बने हो तो अब क्या पूछ रहा है कि इसके अंदर जो निकल टू पॉस्टिव था कुछ निकल टू पॉस्टिव चले गए और कुछ जो निकल टू पॉस्टिव थे वह तो यहां पर यह पूछ रहां कि कुछ निकल टू पॉस्टिव और निकल टू पॉस्टिव की पर्सेंटेज या फ्रेक्शन क्या होगा यही हमने फाइंड आप करना है अब जो निकल टोटल चाहिए वह डू पॉस्टिव वह जाए ठी पॉस्टिव वह है कितने 0.9 अभे तो मैं माल लेता हूँ, let number of nickel 2 positive is x, ठीक है, x हो गई, तो so number of nickel 3 positive, total कितने दिख रहे हैं, 0.98, तो x हो गई nickel 2 positive, तो 0.98 में से यह चलिए रहे हैं, कि दे रहे हैं, ठीक है, अब बात कर लेते हैं हम charge की, कि भई, nickel 2 positive के x number हो गई, तो total charge कितना हो गई, ठीक है, total charge कितना हो जाएगा, जैसे कि भी मैं कहूँ, कि भी मेरे पास 5 iron है, 1 iron पे 2 charge है, तो 5 पे कितना हो आप multiply कर दूँगा, तो वैसे ही, ठीक है, total x है, 1 के उपर plus 2 है, तो x iron के उपर कितना charge हो जाएगा, 2 x, ठीक है, हमने कुछ भी नहीं किया, मैंने उनके numbers को charge से multiply कर देखे, तो total charge निकालना है, तो मुझे, ऐसे nickel 3 positive की वज़े से total charge कितना हुआ, ठीक है, एक nickel 3 positive है, कितना charge है, plus 3 है, total इतने है, तो इनके ओपर कितना charge होगा, 3 से multiply कर देता हूँ, तो plus 3, 0.98 minus x, किलियर हो गया, अब जो मेरे पास oxygen है, number of oxide ions, वो कितने हो गई, 1 हो गई, तो total charge कितना हुआ बेटा, total charge हो गया, minus 2 charge है, और एक ही आयन है, तो minus 2 हो गई, अब हम जो starting से एक ही बात बार बार बोलते हैं, कि defect चाए जो भी हो, उन crystals की या solids की जो electrical neutrality property है, वो maintain रहेगी, वो electrically neutral ही रहेंगे, तो इसका मतलब क्या हुआ कि भई, वो electrically neutral रहेंगे, कि total charge 0, तो total charge कैसे निकालूँगा मैं, ये charge plus ये charge और ये charge, इसके को लोजएगा, जीरो, ठीक है, to maintain electrical neutrality, तो total charge is equal to 0, total charge is equal to 0 हो गया हमारे पास, ठीक है, तो यहां से हो गया हमारे पास total charge 0, अब इसको solve कर लेते हैं, तो 2x कितना आजाएगा यहां से, 2.94 minus 3x minus 2 is equal to 0, जब मैं इसको solve करूंगा तो 0.94 minus x is equal to 0, that is x is equal to 0.94, तो ये जो x आया, x actual में था, को ये, nickel 2 positive, तो हमारे पास जो nickel 2 positive आ गए, वो हो गए 0.94, ठीक है, so, nickel 2 positive is equal to 0.94 and nickel 3 positive, कितना था वो, 0.98 में से इनको मुझे minus करने हो गए, और क्या जैगा, ये आ गया है, अब मुझे क्या निकालना था, percentage या fraction कुछ भी निकाल सकते हो, तो percentage of nickel 2 positive, तो nickel 2 positive इतने हैं, total nickel कितने थे, ये, और इसको 100 से मड़के अपलाए, तो जब आप इसको 100 करोगे, approximate कितना आ जाएंगा, 96%, ठीक है, और इसी तडिके से, nickel 3 positive, वो कितने आ जाएंगे हमारे पास, nickel 3 positive, तो handle minus 96 is equal to 4, तो बिल्कूल इजी सा concept था, बस तुमने क्या ध्यान में रखना हैं, ये जो total charge होता है, वो zero होता है, ठीक है, even existing the defect, defect आने के बाद भी, total charge zero रहेगा, तो उसी चीज़ को तुमने follow आना है, next question है हमारे पास, next question है, वो देखो ध्यान से, क्या कहता है, कि non stoichiometric cuprous oxide, ठीक है, non stoichiometry है, मतलब stoichiometry maintain नहीं रहेगी, cuprous oxide तो ये हो गया हमारे पास, ठीक है, फिर कहता है, in this oxide, copper to oxygen ratio is slightly less than, भी actual ratio कितना है, ठीक है, मतलब कि, आम जो सोच लें theoretical कह सकती है, theoretical ratio कितना है बेटा यहाँ पर, 2 is to 1, मतलब copper के 2 है, तो oxygen का 1, but जो actually, जो reality है, ठीक है, actual जो ratio है, वो क्या कहता है, ratio lower than 2 is to 1, ठीक है, मतलब कि, यहाँ पर जो copper होगा, वो copper 2 नहीं है, अन्य रेश्यों कितना है, 2 by 1 है, बड़ कहते हैं, इससे थोड़ा छोटा है, मतलब कि, 1.98, 1.99, कुछ भी हो, इससे छोटा होगा, ठीक है, तो जब उसके अंदर vacancies मनेंगी, तो कह रहा है, तो क्या आप कह सकते हो, कि यह भाई, यह P-type semiconductor होगा, आप गैस कर सकते हो, तो P का मतलब क्या कहता है, पोस्टिव, P stands for positive, and positive means, vacancy of electron, या फिरी कह सकते हो, majority charge carriers, कौन होगे, यहाँ पर false होगे, majority charge carriers are false, तो यहाँ पर चल गाता है, जब कुछ copper के आएन चले गए, जब copper के कुछ आएन चले गए, जब two copper positive चला गया यहाँ से, या simple a copper ही गया यहाँ से, अजूम करो, कि one copper आएन यहाँ से loss हो गया, तो क्या करना पड़ेगा, यहाँ से copper remove हुआ, वहाँ पर क्या बन गए, एक hole बन गया, और hole के उपर कैसा charge होता है, positive, तो positive मतलब P, मतलब वो कैसा semiconductor बन जाएगा, P type, तो यह कह सकते हैं कि, हाँ वो P type semiconductor ही होगा, due to presence of large number of holes, ठीक है, holes की वज़े से, वो P type semiconductor हो जाएगा, ठीक है, तो यह चीज़ा आपने ध्यान में रखनी है, next question आता है हमारे पास, हमने formula बनाना है, तो कहता है कि, ferric oxide है, मतलब iron के ions हैं, और oxygen के ions हैं, तो ferric oxide crystallized in a hexagonal close packed array of oxide iron, मतलब कि, जो oxide ions हैं, वो कहाँ पर present है, with two out of every three octahedral holes occupied by ferric ions, तो जो ferric ions हैं, वो कहाँ पर हैं, वो present है octahedral holes पर, octahedral holes सारे के सारे occupy नहीं है, क्या कहाँ रहे हैं, two out of three, मतलब तीन में से दो के उपर ही ferric ions हैं, ठीक है, तो मां लेते हैं, collect, hcp lattice point कितने हो गई, हमें माल लिया, हमें N हो गई, ठीक है, so number of oxide ions, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, तो जितने ही hcp lattice हैं, उतने ही oxide ions हो गई, ठीक है, अब हम क्या कहा देते हैं, कि जो ferric ions हैं, ठीक है, जो ferric है, ferric ions occupy, two-third of octahedral volts, ठीक है, सारे के सारे occupy नहीं कि, इसमें लिखा हो, इसमें आप सर्फ, two out of three, कि तीक में से, दो के उपर कौन present है, ferric ions, तो, so, number of ferric ions, अब octahedral volts कितने होते हैं, equal to lattice sides, तो n हो गई, तो कितने हो गई यह, two by three into n, तो अब हमारे पास, ratio के आज़ेगे बटा, fe3 post u, is to oxygen negative, कितना आगा यह, two by three n is to, ठीक है, n से n कैंसी हो जाएगा, और, whole numbers में होते हैं आइंस हाना, कभी भी fractions में नहीं होते हैं, तो इसको whole number में convert करने के लिए, three से multiply कर दूँगा, तो हमारे पास जो ratio आया, ferric and oxide ions का, two is to three, that is, fe2, three, यह हमारे पास, उस compound का formula आगया, तो बिल्कुल लीजिए से questions है, और अपने CVS से में इनके उपर problems पूछ ली जाती है, next question है, बेटा, हमारे पास हमें बताना है, कि किस type का semiconductor बने आगया, ठीक है, हमें semiconductor बताना है, तो बिल्कुल सिंबल से हैं, तो क्या कहता है, इस जर्मेनियम डॉप्ड विद इन्डियम, इस जर्मेनियम का उसके अंदर डॉपिंग की गई है, इन्डियम की, ठीक है, अग जो इन्डियम है, कौन से गुरुप से बिल्लों करता है, गुरुप 13 से, मतलब कि, electron deficient, electron bridge नहीं है, भी जो germanium है उसको कितने bond बनाने होते हैं 4 बनाने होते हैं, अब बदल में जो germanium था, उसकी जगया पे हमने क्या डाल दिया हमने indium डाल दिया indium तो सिर्फ कितने bond बना पाएगा 3, तो यहाँ पर क्या बन जाएगा एक vacancy बन गया नए, electron की कमी आगए deficiency of electron is called hole or vacancy, तो यहाँ पर क्या बन जाएगे, holes बन जाएगे electron तो कम हो रही है न तो deficiency of electron or presence of hole makes a p-type semiconductor तो यहाँ पर क्या बन जाएगा बेटा p-type semiconductor क्योंकि electrons की यहाँ पर कमी हो गईगे next यह हमारे पास boron dopped with silicon जो boron है हमने उसको dopped किया उसके अंदर dopping की है, किसकी dopping की है, silicon की हमने उसके अंदर dopping की है, ठीक है तो अब question को जाएगे, बोरोन है जो main crystal है, वो boron है, उसके अंदर हमने silicon डाल दिया, अब जो boron है, उसके पास कितने होते हैं three electrons है, मतलब कि वो तीन bond बना रहा हुआ, तो अब यहां पर जो silicon है, उसके पास four electron है, मतलब कि जो main जो host है, वो boron है और जो foreign है, जो उसको हमने डॉप करने हैं, उसके पास जादा electron है, electron rich हो गया है तो जो electron rich होगा वो क्या बनाएगा, end time इसको तो तीन bond बनानेगा, तीन bond तो बनानेगा, एक electron three rays हैगा, मतलब majority charge carrier are electron, and so this is called end type semiconductor, ठीक है, तो हम उसको क्या बोल सकते हैं, उसको end type semiconductor, हम उसको बोल बनाएगा next आता है, हमारे पास, जो next question है कर रहा है, aluminium crystallized in a cubic close packed structure जो aluminium है, ccp form बनाता है, उसकी radius गीवन है, ठीक है जो aluminium है, जो ccp form बनाता है, उसकी हमें radius गीवन तो silicon की, sorry, aluminium की जो radius है, वो radius गीवन है, 125 picometer, अगर मैं इसको centimeter में convert करना चाहूं तो यह ओक है, ठीक है पूछ रहा है कि how many units है how many unit cells are there are there in one centimeter cube of aluminium क्यापक है, अगर मेरे पास aluminium है, उसकी volume one centimeter cube है, तो उसके अंदर कितनी unit cells present तो भाई, यहाँ पर कौन है volume है, तो मुझे जो aluminium की radius है, मुझे इसको भी volume में convert करना पढ़ेगा, तो सबसे पहले में क्या value आजएगी, यहाँ से मेरे पास value आजएगी इसके, ठीक है, और यह कितना आजएगा हमारे पास क्या आजएगा है, यह आजएगा है, यह आजएगा है, अब मुझे क्या निकान ले है, एक्चर में, मुझे तो volume निकान ले है, ठीक है, तो अब volume क्या होती है, volume is equal to edge length cube, मतलब 354 into 10 raise to power minus 10 का cube, ठीक है, आप इस cube को solve करोगे, और जब इस cube को solve करोगे, तो values आजएगी, हमारे पास 4.4 into 10 raise to power 23 centimeter cube, ठीक है, इतना हो गया, अब हमने क्या करना है, अब ही कह रहा है, यह तो हो गई, just एक unit cell की volume हो गई, अब हमारे पास total volume है, 1 centimeter cube, तो 1 centimeter cube के अंदर कितनी unit cells होगे, तो निकाल सकते हैं बिल्कुल इस, easily, क्या होगा, अगर आपको बिल्कुल सिंपल method से समझना है, तो मेरे पास यह क्या होगी, यह मेरे पास volume होगी, 1 unit cell के, तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ, 4.4 into 10 raise to power minus 3, 23 centimeter cube, have unit cell, कितनी unit cell होगी, इसके पास तो 1 centimeter cube में कितनी unit cell हो जाएंगी, 4.4 into 10 raise to power minus 23, into 10 raise to power plus 23, और इसको हम solve कर लेंगे, हमारे पास सारा से लाग, तो सिंपल से question है, तो बस हमने उसके basics को समझना है, और easily वो सब खूज हैंगी हमारे पास, ठीक है बटा, तो यह सारे के सारे जितने भी NCRT questions थे, जो कुछ different थे या difficult one थे, वो सारे हमारे पोची, अगर फिर भी कोई problem देती है, तो बता सकते हो, ठीक है, ओके, thank you.